अगर आप टैरो में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2024 की लव Tarot रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2024 की लव Tarot रीडिंग। Gemini's, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे 3 सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है the magician. और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में थोड़ा सा स्मार्टली आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। अब देखिए, इसके लिए सब जेमिनीज़ के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है पीछे आप बहुत सादगी, बहुत सिंप्लिसिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे थे और आपको ऐसे लग रहा था कि Partner आपको फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं या फिर जो आप चाह रहे हैं उसको आप नहीं इस Relationship से रिलेटेड अचीव कर पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपका नेचर है, आप थोड़े से मैनिपुलेटिव हैं, थोड़े से लॉजिकल हैं और कहीं उसी एनर्जी को ज़्यादा आप मई स्टार्टिंग में यूज़ कर रहे हैं या फिर उसके हिसाब से आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। तो रीज़न कोई भी हो, कहीं थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, लॉजिकल हो रहे हैं, अपने तरीके से अपने हिसाब से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, थोड़े से कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग भी होते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए टू बी इन लव का कार्ड कहता है बहुत एक प्यार मोहब्बत अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, उनका साथ चाह रहे हैं, कंपेनियनशिप चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है मैरिज चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है एंगेजमेंट, कुछ के लिए लिव इन, कुछ के लिए कोई भी और तरीके का एक फिजिकल कनेक्ट या फिर इमोशनल कनेक्ट, बहुत एक क्लोजनेस कंपेनियनशिप Partner के साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। और इसी वजह से भी हो सकता है आप थोड़े से लॉजिकल हो रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई सीधी उंगली से अगर घी नहीं निकलता तो उंगली थोड़ी सी टेढ़ी करनी पड़ सकती है। ऐसी भी कुछ जेमिनीज का एक थॉट प्रोसेस रह सकता है।
एंड the crucible का कार्ड कह रहा है मन ही मन आपको ऐसा लग सकता है Partner के साथ होते हुए भी वो साथ नहीं आपको मिल पा रहा है। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में दो बर्ड्स हैं, एक पिंजरे के अंदर है, दूसरी पिंजरे के बाहर है। तो अगर एक तरीके से देखें दोनों साथ में हैं लेकिन फिर भी साथ नहीं है। इस तरीके की एनर्जीज आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे भी सब जेमिनीज के लिए चीज़ें डिफर करेंगी, लेकिन कार्ड के हिसाब से देखें तो देखिए एक बर्ड पिंजरे में है, तो हो सकता है कि आप दोनों में से कोई एक थोड़ा सा लिमिटेड रह रहे हैं या फिर उनकी लाइफ में Relationship से रिलेटेड थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस हैं। ये रिस्ट्रिक्शंस भी सबके लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए रिलीजन, सोसाइटी, फैमिली की तरफ से हो सकती हैं, कुछ के लिए अपना ही थॉट प्रोसेस, अपना ही बिलीफ सिस्टम हो सकता है। तो फिर से मैं कहूँगी आप दोनों में से किसी एक की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस, लिमिटेशंस रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि ये कार्ड आपके लिए हो सकता है कि आप ऐसी एनर्जीज में ज़्यादा हैं जहाँ पे आप अपने Partner के साथ एक टुगेदरनेस चाह रहे हैं, साथ चाह रहे हैं, बहुत सारी लिमिटेशंस हैं, रिस्ट्रिक्शंस हैं और इसीलिए थोड़ा सा आपको मैनिपुलेटिव होना पड़ रहा है। और यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि कॉन्क्रीट लेवल पे, फिजिकल लेवल पे एक नई बिगिनिंग आप अपने Partner के साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी कभी सिर्फ बातें हो रही हैं, सिर्फ एक ख्याली पुलाव बन रहा है, यानी कि अगेन कहूँगी कि इमेजिनरी वर्ल्ड में तो बहुत कुछ आप भी सोच रहे हैं, Partner भी सोच रहे हैं, उससे रिलेटेड बातें भी हो रही हैं, लेकिन कॉन्क्रीट लेवल पे कुछ नहीं हो रहा है। तो कहीं आप मिड मई में कॉन्क्रीट लेवल पे प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से इस Relationship को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं या फिर एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं। एंड कहीं एंड में के लिए सिक्स ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है चीज़ें उस तरीके से आगे नहीं बढ़ रही हैं या फिर आप ही उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए सब जेमिनीज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन सिक्स ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है शायद जो लोग आपके आसपास हैं, आपके लव्ड वंस हो सकते हैं, क्लोज वंस हो सकते हैं, या फिर वर्क फ्रंट में कुलीग्स हो सकते हैं, को वर्कर्स हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, सोसाइटी, रिलीजन भी हो सकता है, फैमिली मेम्बर्स भी हो सकते हैं। आपको लग रहा है कि आपके पीछे से बातें कर रहे हैं, आपको उनका इतना सपोर्ट नहीं मिल रहा है और थोड़े से डीमोटिवेटेड भी होते हुए दिख रहे हैं। थोड़ा सा आपको ऐसे लग रहा है कि वो एक सक्सेस आपको नहीं मिल रही है जो आप चाह रहे हैं, आपको नहीं मिल रहा है। एंड डीपर लेवल के लिए फियर ऑफ Love का कार्ड कहता है इसी वजह से एक फियर, एक इनसिक्योरिटी भी मन ही मन एंड में आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए ये फियर सब जेमिनीज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए फियर ऑफ Love हो सकता है, यानी कि आप सब कुछ चाह रहे हैं, कंपेनियनशिप, टुगेदरनेस, लेकिन साथ ही साथ मन में एक डर भी है, पता नहीं सब कुछ ठीक ठाक रहेगा नहीं रहेगा, या फिर कहीं आप हर्ट तो नहीं हो जाएंगे। जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफरेंट लेवल के फियर्स होंगे और कुछ के लिए हो सकता है आपके मन में ये फियर आ रहा है कि ये Relationship जिस तरीके से आप चाह रहे हैं उस तरीके से मैनिफेस्ट होगा या नहीं होगा।
अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो देखिए, आपके Partner के लिए यहाँ पे एंगेजमेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि वो भी एक टुगेदरनेस चाह रहे हैं। उनके भी मन में कहीं मैरिज, कंपेनियनशिप, लॉन्ग टर्म या फिर एंगेजमेंट, लिव इन रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि ये सब चीज़ें वो भी मन ही मन चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन कहीं इम्पोर्टेंस का कार्ड कहता है शायद उनको ऐसा लग रहा है कि भाई ये पॉसिबल ही नहीं है, ये हो ही नहीं सकता है, या फिर इस Relationship में उतनी क्षमता नहीं है या उनमें इतनी क्षमता नहीं है कि वो Relationship को आगे लेकर जा पाएँ, या आप चाह तो बहुत कुछ रहे हैं लेकिन आपके मन में बहुत फियर है। तो फिर से कहूँगी सब जेमिनीज और उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन यहाँ पे इम्पोर्टेंस का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि शायद उतनी कैपेबिलिटी, उतनी स्ट्रेंथ या फिर उतनी एक will power determination आप दोनों की तरफ से मिसिंग रहे, आप दोनों में से किसी एक की तरफ से मिसिंग रह रही है और इस चीज़ का एहसास आपके Partner को रह रहा है। और हो सकता है कि इसीलिए आपके लिए उनके मन में प्यार होने के बावजूद भी वो कहीं थोड़ा सा डिस्टेंस कर रहे हैं या फिर वो आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए, हालांकि उनकी तरफ से आगे बढ़ना थोड़ा थोड़ा सब जेमिनीज और उनके Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे Six of Swords, Knight of Swords के कार्ड्स हैं, तो मुझे लगता है अकेले ही वो आगे बढ़ना चाह रहे हैं। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है जेमिनीज के आपके Partner ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रैवल करना चाह रहे हैं और कहीं देखिए मूवमेंट से रिलेटेड यानी कि आगे बढ़ने से रिलेटेड इश्यूज, मसले आपके Partner फेस कर रहे हैं, यानी कि आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, मूव ऑन करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं मूव ऑन कर पा रहे हैं। और यहाँ पे फेलियर का कार्ड कहता है कि कहीं या तो गिव अप करते हुए दिख रहे हैं, हार मानते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये हार मानना भी सब जेमिनीज के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है आपसे मूव ऑन करना चाह रहे हैं, आपसे Relationship किसी लेवल पे एंड करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन हार रहे हैं, यानी कि ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। आपके लिए उनके मन में इतना प्यार है, Love है कि वो इस प्यार से नहीं हार पा रहे हैं, मैं कहूँगी, या इस प्यार के सामने हारते हुए दिख रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि Relationship में जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, उनको लग रहा है कि इतनी एक क्षमता नहीं है या फिर इतनी will power determination आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक में नहीं है कि ये Relationship आगे आगे जाए, तो कहीं एक फेलियर महसूस करते हुए दिख रहे हैं, एक फेलियर वाली एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। और इसीलिए शायद यहाँ पर otherwise King of Cups reverse का कार्ड कहता है काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं, या तो ओवर अपना Love फीलिंग्स एक्सप्रेस कर रहे हैं या फिर बहुत प्यार मोहब्बत महसूस तो कर रहे हैं लेकिन आपको अपनी फीलिंग्स नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं। अब देखते हैं जेमिनीज की मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए स्टार्टिंग मई में टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है चीज़ें इन एंड आउट होते हुए दिख रही हैं, अप एंड डाउन होते हुए दिख रही हैं। ना तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक पूरी तरीके से इस Relationship में आ रहे हैं, ना ही पूरी तरीके से जा रहे हैं। ऑफ एंड ऑन चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है, नहीं ले पा रहे हैं, टू माइंड्स में रह रहे हैं, या फिर एक से ज़्यादा चीज़ों में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इन्वॉल्व हो रहे हैं, जिसकी वजह से कहीं छोटे मोटे इश्यूज, मसले हो रहे हैं। हालांकि देखिए डीपर लेवल के लिए देखें तो आप दोनों ही बहुत जेंटली, बहुत स्लोली, बहुत नाजुक तरीके से चीज़ों को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं मिड मई के लिए यहाँ पे डेथ रिवर्स का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग करने की ज़रूरत है, नए सिरे से चीज़ों को स्टार्ट करने की ज़रूरत है। और आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक किसी चीज़ को बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, let go नहीं कर पा रहे हैं, जो चीज़ें सर्व नहीं कर रही हैं उनको एंड करके आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, कहीं एक नई बिगनिंग नहीं कर पा रहे हैं। और आपके लिए हमने देखा भी जेमिनीज कि आप एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, Partner के लिए देखा वो कहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं। अब कुछ जेमिनीज के Partner के लिए लिटरली इस Relationship को भी आगे बढ़ाना हो सकता है, लेकिन कहीं पुरानी बातों को, चीज़ों को, थॉट प्रोसेस को, बिलीफ सिस्टम को, या कल्चर, ट्रेडिशन, रिलीजन, सोसाइटी, कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं। और कहीं देखिए इन the process आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि भाई सेल्फ रिस्पेक्ट कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ रही है, वो कहीं एक रिस्पेक्ट नहीं मिल रही है जो डिज़र्व करते हैं या फिर वो सामने वाले से मिलनी चाहिए, तो कहीं सेल्फ रिस्पेक्ट को लेकर भी इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। आप दोनों में से कोई एक, अगेन मैं कहूँगी, महसूस कर रहे हैं कि वो रिस्पेक्ट नहीं मिल रही है। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि एक अनफेयर एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर सकते हैं। ऐसा लग सकता है कि कहीं इनजस्टिस हो रहा है, यानी कि जो डिज़र्व करते थे वो नहीं मिल रहा है। अब देखिए ये सब जेमिनीज और उनके Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ जेमिनीज को उनकी तरफ से लग सकता है कि भाई आप उतना फेयर Partner के लिए नहीं रहे, आप उतना टाइम, एनर्जी या फिर किसी भी तरीके से फेयर नहीं रहे Relationship में। कुछ जेमिनीज को ऐसा लग सकता है कि Partner उतना फेयर नहीं रहे, और कुछ के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस हो सकती हैं जिनकी वजह से आपको ऐसे लग रहा है कि भाई इस Relationship के साथ ही ठीक नहीं हुआ। हालांकि आपके लिए थोड़ा सा एक मैनिपुलेट करने वाली एनर्जीज हैं, तो हो सकता है आपके Partner ज़्यादा इस चीज़ को महसूस कर रहे हैं कि भाई चीज़ें फेयर नहीं रहीं। डीपर लेवल के लिए the present moment का कार्ड कहता है कि बहुत सोच समझ के चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, प्रेजेंट मोमेंट पे फोकस करना चाह रहे हैं और बहुत जिसे बोलते हैं ना कि सच से खुद को वाकिफ़ करना चाह रहे हैं, क्योंकि हमने देखा कि एक अनफेयर एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं, तो हो सकता है कि सच क्या है, रियलिटी क्या है, क्यों एक इनजस्टिस सा इस Relationship में कोई भी जन महसूस कर रहा है या फिर अगर Relationship के लिए महसूस कर रहे हैं तो क्यों ऐसा हो रहा है, आखिर सच क्या है, आखिर रियलिटी क्या है, उसको जानना चाह रहे हैं और उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। तो ओवरऑल के लिए अगर मैं देखूं तो मई स्टार्टिंग थोड़ा ठीक रहता हुआ दिख रहा है, लेकिन मिड मई से लेकर एंड मई तक बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए मई 2024 की लव Tarot रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।